अस्सलाम वालेकुम, I hope आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एकदम अलग तरीके से बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी bhuna masaledaar chicken ki recipe, जिन्हें बहुत ही ज़्यादा tasty और स्पाइसी
खाना पसंद है वो इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें।
जिसे एक रोटी की भूख होगी, ये चिकन इतना tasty और मज़ेदार बनता है कि वो दो से तीन रोटी तो ज़रूर ही खा लेंगे। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। मैं इस रेसिपी में बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूंगी, इसलिए आप मेरी वीडियो को step by step follow करना और एंड तक ज़रूर देखना। बट उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है ताकि अगली आने वाली वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। और वीडियो अगर से पसंद आए तो लाइक करना ना भूलना। चलिए तो शुरू करते हैं। स्पाइसी मसालेदार भुना हुआ चिकन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 700 ग्राम के करीब चिकन लिया है। अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और इसमें कुछ इस तरह से मैंने कट लगा दिए हैं ताकि मसाला अच्छी तरह से इसमें अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। Half teaspoon हल्दी ऐड कर दिया है, Half teaspoon नमक, आप taste के अकॉर्डिंग ज़्यादा कम कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक चम्मच vinegar का यूज़ किया है, आप चाहें तो लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं कुछ इस तरह से, और इसे 10 मिनट्स के लिए ढक कर रख देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पे कुछ खड़े मसाले रोस्ट करना है हमें, तो मैंने यहाँ पे 2 टीस्पून मैंने होल कोरिएंडर लिया है, यानी साबुत धनिया लिया है मैंने, 1 teaspoon saunf, 10 से 15 काली मिर्च, 2 से 3 लौंग ऐड कर दिया मैंने इसमें, एक बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची। इन सबको हल्का सा भुनेंगे एक खुशबू आने तक, ज़्यादा नहीं रोस्ट करना, बस इसमें हल्की सी एक खुशबू आ जाएगी उतना हमें इसे रोस्ट करना है। किसी भी डिश में साबुत खड़े मसाले डायरेक्ट ग्राइंड करके ना डालें, इसे हल्का सा भून कर ही डालें। भूनने के बाद इस खड़े मसाले में खुशबू अलग ही आ जाती है। और रोस्ट करके आप मसाले को ऐड करेंगे किसी भी खाने में तो उससे आपके खाने के taste में जान आ जाएगी, खाना एकदम बहुत ही ज़्यादा tasty बनेगा। इसे आप मेरी एक छोटी सी टिप समझ लें। और यहाँ पे मसाला मेरा भुन चुका है, ये देखिए मैंने ज़्यादा ब्राउन नहीं किया है, एक अच्छी सी खुशबू आने लगी है।
अब सारे भुने हुए मसाले को एक ग्राइंडर जार में कन्वर्ट कर लेंगे और उसके बाद इसका एक फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे।
इसके बाद एक कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी ऐड कर दिया है मैंने, ज़्यादा नहीं लिया है, बस एक चम्मच ही लिया है। थोड़ा सा गर्म होने देते हैं इसे। जितने भी चिकन के पीसेस हमने रखे थे 10 मिनट के लिए मैरिनेट करने के लिए, वो सब इसमें हम कन्वर्ट कर देंगे। पानी बिल्कुल भी हम ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इसमें चिकन का पानी खुद ब खुद रिलीज़ होगा, चिकन का पानी छूटता है। तो 2 से 3 मिनट तक हाई फ्लेम पर इसे हम अच्छी तरह से भुनेंगे और उसके बाद एक बाउल में इसे निकाल लेंगे। इसके बाद मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ऐड कर दिया है। आपको जो भी पसंद है, vegetable oil या सरसों का तेल, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप।
मैंने यहाँ पे vegetable oil इस्तेमाल किया है। इसके बाद मैंने चार से पाँच खड़ी साबुत लाल मिर्च लिया है, आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। थोड़ा स्पाइसी रखना है मुझे, इसलिए मैंने चार से पाँच लिया है। मिर्चियों का फ्लेवर रिलीज़ होने के लिए दो से तीन सेकंड तक इसे चलाएंगे ऑयल में। इसके बाद चार मीडियम साइज़ के अनियन ऐड कर दिए हैं। इसे बारीक बारीक काट लिया है मैंने। इसके पीसेस छोटे ही रखने हैं ताकि अच्छी तरह से ये गल जाए, पीसने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे। एक ब्राउन होने तक, कलर आने तक इसे हम भूनेंगे। कुछ इस तरह से लाइट ब्राउन कलर होने देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे वन टीस्पून भर के लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। वन टीस्पून भर के अदरक का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट में कोताही ना करें। इसे भी तीन से चार सेकंड के लिए अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि इसकी खुशबू कच्चेपन की ख़त्म हो जाए। इसके बाद वन टीस्पून भर के मैंने लाल मिर्च ऐड किया है। आप ज़्यादा कम अपने हिसाब से कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने जो ग्राइंड किए थे मसाले रोस्ट करने के बाद उसे इसमें डाल दें। इसके बाद कोई भी मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि सारे मसाले इसमें इंक्लूड हैं। और इसे अच्छी तरह से इसे भी भून लेते हैं दो से तीन सेकंड के लिए। अब सारे चिकन के पीसेस जो मैंने दो से तीन मिनट तक पकाने के बाद रखे थे उसे इसमें डाल देते हैं। और इसके बाद इसे अच्छी तरह से पाँच से छः मिनट के लिए भुनेंगे। पाँच छः मिनट तक अच्छी तरह से भूनने के बाद मैंने यहाँ पे दो टमाटर को ग्राइंड करके उसका पतला सा प्यूरी बना लिया था। अब उसे ऐड कर देंगे। साबुत टमाटर भी इसकी जगह डाल सकते हैं, बट मैंने इसलिए यहाँ पे टमाटर की प्यूरी बनाई थी ताकि मुझे एक्स्ट्रा आगे ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत ना पड़े। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है, बिल्कुल थोड़ा सा पानी है जो मसाले ऐड करने के बाद बाउल में बचे हुए थे उसी में पानी डाल करके उसे ऐड किया है मैंने। Then मैंने यहाँ पे half teaspoon salt add किया है। मैंने स्टार्टिंग में मैरिनेशन के टाइम भी half teaspoon salt add किया था, आप अपने taste के अकॉर्डिंग ले सकते हैं।
एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह से और पका लेते हैं इसे। इसके बाद हम लिड लगा लेते हैं और बारह से पंद्रह मिनट के लिए और अच्छी तरह से पकने देते हैं इसे। फ्लेम हम मीडियम पे ही रखेंगे। उसके बाद इसे ओपन करके देखते हैं। मेरे फिफ्टीन मिनट्स हो गए हैं, मैं लिड ओपन करके दिखाती हूँ। ये देखिए, अब इसे थोड़ा सा भूनते हैं। और ये मैंने पानी की क्वांटिटी आपको कम बताई थी, आपको ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और गोश्त हमारा बिल्कुल परफेक्टली गल चुका है। ये देखिए, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। माशाल्लाह से बहुत अच्छी तरह से ये गल गए हैं।
चिकन हमारा बिल्कुल परफेक्टली कंप्लीट कुक हो चुका है। मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ।
मेरा भुना हुआ मसालेदार चिकन एकदम कंप्लीट हो चुका है। बहुत ही कम टाइम में कुछ ही चीज़ों से ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। इस रेसिपी को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करें और मुझे कमेंट्स करना ना भूलें कि ये रेसिपी कैसी बनी थी। रेसिपी मेरी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।